ढाई से तीन लाख रुपए इसका जो है महंगा है कंपेयर टू जो है अगर बेस की करेंगे तो। यहाँ पे आपको क्या क्या मिलेगा सबसे पहले तो वो भी जो है इससे काम चला सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको ऑटोमेटिक ए सी मिल रहा है और साथ ही साथ आपको पीछे जो है यहाँ पे दो लाख सत्तर से जो है तीन लाख, मतलब मोटा मोटा तीन लाख मान लीजिए, तीन लाख रुपए ज़्यादा आप इसके लिए देंगे।
बजट है चेक करते हैं। जो है आपको
तो दोस्तों अभी आप सामने देख रहे हैं बलेनो के दो वेरिएंट, ये नेक्सा ब्लू कलर में सबसे टॉप है अल्फ़ा और ये जो है स्प्लेंडर सिल्वर में सबसे बेस सिग्मा वेरिएंट है। और सबसे हॉट सेलिंग जो है हैचबैक में से सबसे एक रहती है बलेनो। और इसके कॉम्पिटिटर की बात करी जाए ना तो कॉम्पिटिटर जो है Hyundai की ओर से आई ट्वेंटी रहता है और जो है टाटा की ओर से जो है आई अल्ट्रॉस रहते हैं। ये दो मेन कॉम्पिटिटर हैं इसके। और सेल्स फिगर में आप जानते हैं ये बहुत ही अच्छा, उनसे तो कह सकते हैं ना सीधे सेल्स फिगर इनकी जो है इसकी जो है दुगनी रहती है। अल्ट्रॉस जो है जहां टॉप ट्वेंटी में भी नहीं रहती है, ये आपको जो है फोर्थ पोजीशन पे अक्टूबर की सेल्स जो है फिगर्स पे आपको जो है यहाँ पर देखने को मिलती है। वही आई ट्वेंटी तो सेवनटीन से सोलह से सत्रह नंबर पे थी यहाँ पर सेल्स फिगर में। तो ऐसा क्या है बलेनो की लोग जो है और इतना अट्रैक्ट होते हैं, तो इसी के बारे में बात करेंगे। और दो वेरिएंट आपके सामने खड़े हैं, एक है सबसे बेस और ये सबसे टॉप देख रहे हैं, तो इसी के जो है बीच में आज कंपैरिजन करने वाले हैं। कई लोगों का कन्फ्यूजन होता है कि यार बलेनो के टॉप वेरिएंट की ओर जो है यहाँ पर जो है सोचा जाए इसके बारे में, या फिर जो है बेस वेरिएंट को जो है लिया जाए। तो प्राइस का क्या डिफरेंस है बलेनो के जो है सिग्मा और जो है अल्फ़ा दोनों के बीच में, टॉप से लेके बेस तक आप आते हैं तो कितने जो है आप जो है रुपये यहाँ पर बचा सकते हैं, या फिर टॉप एंड वेरिएंट में जो है उतने रुपये लगा के आप जो है उन फीचर्स का जो है यहाँ पे कह सकते हैं अपनी गाड़ी में आनंद ले सकते हैं। तो फटाफट से बात करते हैं। सबसे पहले ये सिग्मा जो आप देख रहे हैं ना बलेनो का, ये इसकी एक्स शोरूम जो रहती है six lakh forty nine thousand, छः लाख उनचास हज़ार रुपये इसकी एक्स शोरूम रहेगी। ऑन रोड मान के चलिए ये आपको जो है अप्रॉक्स सात सत्तर या फिर सात अस्सी का देखने को मिल जाएगा। तो थोड़ी ऑन रोड प्राइस वेरी करती है, तो मेन आप एक्स शोरूम पर यहाँ पे थोड़ा जो है कंसीडर करना। और इसकी बात करें तो इसकी जो एक्स शोरूम रहती है ना जो है बलेनो की मैनुअल की सबसे टॉप एंड वेरिएंट की नौ लाख इक्कीस हज़ार रुपये एक्स शोरूम प्राइस रहेगी। ये ऑन रोड आपको जो है दस लाख सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये का देखने को मिल जाता है। तो ऑन एन एवरेज पूरा अगर मैं ऑन रोड और एक्स शोरूम की बात करूँ, यहाँ पर जो डिफरेंस है ना वो आपको जो है यहाँ पे दो लाख सत्तर हज़ार रुपये से लेके जो है तीन लाख तक के जो है बीच डिफरेंस देखने को मिलता है इनके टॉप और जो है यहाँ पर सबसे बेस में। तो मतलब अब जो है दो लाख सत्तर से जो है तीन लाख, मतलब मोटा मोटा तीन लाख मान लीजिए, तीन लाख रुपए ज़्यादा आप इसके लिए देंगे तो आपको इसमें जो है क्या क्या फीचर्स मिलेंगे टॉप एंड वेरिएंट में, या फिर ना देंगे ना देखे आप बचा सकते हैं तो आप इसमें कौन कौन से फीचर्स आपको इस बेस में मिलेंगे। तो फटाफट से बात करते हैं। सबसे पहले जो है की से स्टार्ट कर लेते हैं, चाबियों से स्टार्ट करेंगे। तो ये रहती है बलेनो की जो है ये सबसे बेस वेरिएंट की जो चाबी, इसमें दो सेंटर रिमोट लॉकिंग मिल जाती है। तो एक चीज़ ये सही है कि आपको इसमें सेंटर रिमोट लॉकिंग दो मिल जा रही है बेस वेरिएंट से ही। अगर मैं इसकी बात करता हूँ जो आप ये देख रहे हैं इसका सबसे टॉप एंड वेरिएंट। इसमें चाबी कुछ ऐसी मिलेगी आपको जो कि काफ़ी जो है प्रीमियम सी लगती है इस तरीके से। तो ऐसी चाबी मिल रही तो इसमें आपको जो है रिक्वेस्ट सेंसर भी मिल जाएंगे यहाँ पे दोनों डोर साइड के, और अंदर आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन मिलेगा। तो इसमें कीलेस एंट्री आप नहीं कर सकते, तो ऐसा कुछ रहता है। बाकी डायमेंशन की बात नहीं करूँगा, सीधे फीचर्स से स्टार्ट करूँगा मैं। क्या क्या फीचर्स जो है बेस में आपको मिलेंगे, जो है टॉप में क्या क्या मिलेंगे, ये सारी कुछ बात करेंगे। ये इसका बेस रहता है, ये इसका टॉप है। तो सबसे पहले अगर फ्रंट देखते हैं ना, फ्रंट प्रोफाइल, तो फ्रंट प्रोफाइल आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है बेस वेरियंट की। ये ग्रिल आपको same to same wave design में मिल रही है। बीच में आपको जो है सुजुकी का लोगो, ये यहाँ पे आपको ब्लैक मैट कलर में स्ट्रिप दी गई है जो कि यहाँ हो जाती है सबसे टॉप वेरिएंट में क्रोम कलर की। तो ये क्रोम कलर की हो जाती है। और लाइटिंग सेटअप, लाइटिंग सेटअप जैसा कि आप ये देख रहे हैं दोनों में आपको प्रोजेक्टर दिख रहे होंगे, यहाँ पे भी प्रोजेक्टर, यहाँ पे भी प्रोजेक्टर, लेकिन टॉप एंड वेरिएंट में ये एल ई डी में रहते हैं। ये आपको जो है हेलोजन में प्रोजेक्टर मिलेंगे और साथ ही साथ पॉइंटेड डी आर एल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल रही हैं टॉप एंड वेरिएंट में, जो कि इसमें नहीं रहने वाली है। इसमें इंडिकेटर यहाँ रहता है, इसमें यही इंडिकेटर का काम करेंगे। तो ऐसा कुछ रहता है पूरा। बाकी यहाँ पे थोड़ा क्रोम का वर्क इसके अंदर दिया गया है। तो लाइटें इसमें हेलोजन में रहती हैं, इसमें आ जाती हैं पूरी एल ई डी लाइटिंग सेटअप के संग। ऑटोमेटिक लाइटिंग मिलेंगी आपको इसमें, फॉलो मी हेडलैम्प का फंक्शन भी आपको मिलेगा मिलेगा। बाकी नीचे देखें बम्पर, बम्पर तो आपको यहाँ पर डिज़ाइन एकदम सेम टू सेम लगता है, लेकिन इसमें फॉग लैम्प्स एड ऑन हो जाते हैं एल ई डी में, इसमें नहीं आते हैं। बेस वेरिएंट में जो है आपको फॉग लैम्प्स लगवाने पड़ेंगे। बाकी ये क्रोम की जो है आपको ये स्ट्रिप्स ही आपको इसमें लगी हुई मिलती है। लेकिन ये चीज़ आप जो देख रहे हैं ना फ्रंट का, जिसे कि आप जो भी कहते हैं डिफ्यूज़र टाइप का कहते हैं, तो ये ऐसा एसेसरीज़ में लगाया गया है। तो ये चीज़ तो इसमें आपको आसानी से इंस्टॉल अगर आप एसेसरीज में करवाना चाहें ये हो सकती है। तो यहाँ पे आपको पता लग गया होगा फ्रंट में आपको लाइटें पूरी एल ई डी में मिल रही हैं, फॉग लैम्प्स एल ई डी में मिल रही हैं, यहाँ पे लाइटें हेलोजन में रहेंगी। और यहाँ आपको यहाँ पर जो है three sixty degree camera add on मिलेगा। तो फ्रंट कैमरा यहाँ पे दिया गया है, बाकी दो कैमरे ओ आर वी एम से मिलेंगे और एक पीछे आपको जो है देखने को मिल जाता है। तो यहाँ थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा भी मिल रहा है। फ्रंट का आपने देख लिया, लाइटिंग सेटअप कुछ ऐसा रहेगा। एक अब ज़रा जो है साइड प्रोफाइल की ओर चलते हैं। साइड प्रोफाइल की ओर चलेंगे तो आपको जो है ऐसा कुछ इसका साइड प्रोफाइल रहता है। बलेनो के बेस वेरिएंट में आपको एक सौ पचासी पैंसठ आर पंद्रह के स्टील रिम मिलते हैं। टायर प्रोफाइल जो है one eighty five sixty five R fifteen की रहेगी। फेंडर पे इस पे इंडिकेटर रहता है। इसका ए पिलर आपको जो है बॉडी कलर मिलेगा और ओ आर बी एम्स आपको ब्लैक मैट में मिलते हैं। एडजस्ट और फोल्ड आपको हाथ से ही करना पड़ेगा, कुछ इलेक्ट्रॉनिकली जो है सिस्टम नहीं दिया जाता। डोर हैंडल्स भी आपको जो है ऐसे मैट जो है ब्लैक कलर में मिलते हैं। साइड प्रोफाइल आप देख सकते हैं, कोई भी क्रोम की स्ट्रिप स्ट्रिप कुछ नहीं मिलेगी यहाँ पे। सैंतीस लीटर की पेट्रोल टैंक की कैपेसिटी है। साइड प्रोफाइल मैंने दिखाई आपको। अब इसकी साइड प्रोफाइल अगर मैं दिखाता हूँ सबसे टॉप एंड वेरिएंट की, तो टॉप एंड वेरिएंट में आपको यहाँ पर मिलते हैं alloy wheels, diamond cut alloy wheels मिलेंगे। प्रॉपर आपको प्रोफाइल रहेगा यहाँ पे टायर का, वो रहता है यहाँ पे One ninety five fifty five R sixteen, तो मतलब थोड़ा ज़्यादा चौड़ा हो चुका है यहाँ पे टायर और जो है यहाँ पे और एलॉय व्हील्स एड ऑन हो चुके हैं आर सिक्सटीन इंच के, सोलह इंच के आपको एलॉय व्हील्स मिल जाएंगे यहाँ पे। और बाकी जो है ब्रेकिंग सेम टू सेम रहती है, रियर में ड्रम, आगे जो है आपको जो है डिस्क ब्रेक्स मिलेगी। तो यहाँ एलॉय व्हील्स मिलना स्टार्ट हो जाते हैं टॉप एंड वेरिएंट में। बाकी फेंडर बेस पे इंडिकेटर नहीं मिलेगा, ओ आर बी एम से आपको इंडिकेटर मिलता है, body colour O R B M से मिलेंगे एकदम ग्लॉसी कलर में। और यहाँ पे इस पे इंडिकेटर यहाँ दिया जाता है ओ आर बी एम से साइड इंडिकेटर। बाकी थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा तो यहाँ पे दिया गया है। इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल और एडजस्टेबल जो है दोनों एडजस्टमेंट के साथ में आते हैं। इसमें ए पिलर आपको इस तरीके से बॉडी कलर आपको नहीं मिलेगा, ब्लैक कलर मिलता है जो कि काफ़ी शानदार सा लगेगा, खासकर वाइट कलर में, क्योंकि डार्क है ये तो डार्क कलर वाइट कलर में ज़्यादा रिफ्लेक्ट होता है, तो ये ब्लैक पिलर वहाँ थोड़ा जो है आपको अच्छे लगेंगे। बाकी ये स्ट्रिप देख रहे हैं ना, ये चीज़ तो एसेसरीज में लगी है इसकी, ये और जो है डोर वाइज़र, लेकिन ये जो है ना ये आपको कंपनी से ही मिलती है। और डोर हैंडल भी आपको क्रोम कलर के कंपनी से ही मिलेंगे और रिक्वेस्ट सेंसर भी आपको इसमें यहाँ पे दिया जाता है। तो ये चीज़ें आपको इसमें मिलती हैं। साथ ही साथ ये ग्लास देख रहे हैं ना आप, विंडो के ग्लास, ये थोड़ा टिंटेड है, तो यहाँ यहाँ पे जो है टिंटेड आपको जो है यूवी कट ग्लास मिलते हैं बलेनो के टॉप एंड वेरिएंट में, जो कि बेस वेरिएंट में सिंपल से जो है यहाँ पे ग्लास देखने को मिल रहे हैं, जो कि आप ये विंडो ग्लास देख रहे हैं। तो कुछ ये डिफरेंस रहता है। तो यही जो ना दो लाख सत्तर से तीन लाख का जो डिफरेंस है, यही जो चीज़ें हैं ना एक्स्ट्रा इसमें दी गई हैं। और चीज़ें बताता हूँ मैं और क्या क्या दी गई हैं। तो टिंटेड आपको जो है यहाँ पे जो है यहाँ पे ग्लास मिलते हैं। बाकी पीछे से आपको जो है वायर एंटीना तो इसके टॉप में भी रहता है, इसमें भी आपको टॉप एंड वेरिएंट में भी आपको वायर एंटीना मिलेगा। साथ ही साथ पीछे स्पॉइलर इंटीग्रेटेड आपको जो है यहाँ पे मिलेगा और आपको लैंप मिलती है पीछे इस तरीके से दी गई है। और डिफॉगर तो दोनों में मिलते हैं, अगर आप देखें दोनों में डिफॉगर दिए गए हैं, लेकिन वाइपर और वॉशर यूनिट वो आपको जो है बलेनो के टॉप एंड वेरिएंट में मिलेगी इसमें। और ये क्रोम की स्ट्रिप ये भी लगी हुई आती है इसमें मिलेगी, और बैक कैमरा भी इसमें लगा हुआ मिलेगा, लेकिन इसमें ये नहीं मिलता है, ये चीज़ें इसमें नहीं दी गई हैं। बाकी टेल लैम्प का डिज़ाइन एकदम सेम टू सेम रहता है, एल ई डी में टेल लैम्प रहेंगी बेस वेरिएंट से ही टॉप तक। यहाँ पर पॉइंटेड डी आर एल्स आपको मतलब आपको जो है एल ई डी यहाँ पर मिलती है इसमें पीछे, जो कि आप ये देखेंगे तो दोनों में ऐसा कुछ रहेगा। बाकी रियर प्रोफाइल आप देख सकते हैं दोनों की। पीछे कैमरा यहाँ पर इसमें नहीं मिलेगा, चार रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाएंगे और साथ ही साथ यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर्स दिए गए हैं, यहाँ पे भी रिफ्लेक्टर्स मिलेंगे। ये भी एसेसरीज में लगवाया गया है, तो ये चीज़ इसमें भी एड ऑन हो जाएगी, ऐसा नहीं है, तो आप इसमें करवा सकते हैं। इसमें दो तीन छोटी छोटी एसेसरीज लगी हैं, बस वो चीज़ है। बाकी ऐसा कुछ रहता है जो है रियर का प्रोफाइल। बाकी बूट स्पेस दिखा दूँ एक बार आपको मैं, तो बूट स्पेस यहाँ पे वही तीन सौ अट्ठारह लीटर का मिलेगा। पार्शियल ट्रे नहीं मिलती है बेस वेरिएंट में, ना आपको बूट लैम्प मिलेगी, और स्पेयर व्हील यहाँ मिलता है आपको, वही स्टील रिम जो है यहाँ पे सिल्वर कलर का दिया गया है। और बाकी अगर इसके बूट स्पेस की बात करी जाए तो इसका बूट स्पेस रहता है यहाँ से इस तरीके से पूरा प्रॉपर आप जो है यहाँ पे, क्योंकि रिक्वेस्ट सेंसर दिया है तो चाबी जेब में हो तो सिर्फ बूट ही बूट खोलना चाहें तो ये खुल जाएगा, चारों डोर ओपन जो है यहाँ पे नहीं रहेंगे। वो पार्शियल ट्रे इसमें प्रॉपर दी जाती है, काफ़ी अच्छी खासी चौड़ी सी है। और यहाँ पे बूट लैम्प भी मिलेगी प्रॉपर आपको इस तरीके से। तो ऐसा जो है टॉप एंड वेरिएंट में ये चीज़ें पार्शियल ट्रे और बूट लैम्प इसमें एड ऑन हो जाती है। और बाकी स्पेस तो आपको ऐसे मिलेगा। और इसमें जो है ब्लैक कलर का स्पेयर व्हील मिल रहा है आपको एक सौ पचासी पैंसठ आर सोलह की प्रोफाइल के साथ में। तो ऐसा जो है आपको बूट स्पेस प्रॉपर देखने को मिल जाएगा, जो कि आप ये देख रहे हैं। तो रियर से दोस्तों ऐसे कुछ आपको जो है मिलती है बलेनो बेस वेरिएंट और टॉप वेरिएंट। तो एक्सटीरियर से थोड़ा बहुत आपको डिफरेंस का पता लग गया होगा कि रियर में डिफरेंस क्या है। Wiper washer unit add on हो चुकी है, कैमरा एड ऑन हो चुका है और साथ ही साथ एलॉय व्हील्स बाहर से आपको जो है टॉप एंड वेरिएंट में लगवाने की ज़रूरत नहीं है। सिक्सटीन इंच के एलॉय व्हील्स मिल रहे हैं, टिंटेड यूवी कट आपको ग्लास मिल रहे हैं, लाइटिंग सेटअप पूरा जो है एल ई डी में दिया जा रहा है जो है यहाँ पर बलेनो के टॉप एंड वेरिएंट में। अब चलते हैं दोस्तों इसके जो है बलेनो के बेस वेरिएंट के इंटीरियर की फीचर्स की बात करते हैं, फिर जो है टॉप एंड वेरिएंट की बात करेंगे। सबसे पहले मैंने बता दिया आपको ओ आर वी एम्स हाथ से ही फोल्ड करने हैं, हाथ से ही जो है आपको एडजस्ट करने पड़ेंगे और रिक्वेस्ट सेंसर इसमें नहीं दिया जाता। साइड यहाँ पे आप देखेंगे तो पैनल्स आप देख रहे हैं ना, ये आपको जो है यहाँ पे ऐसे जो है फैब्रिक टच में मिलते हैं। यहाँ पे आपको ग्लॉसी फिनिश भी नहीं मिलेगी, यहाँ पे क्रोम का जो है आपको फिनिश भी नहीं मिलेगी, लेकिन चारों पावर विंडो मिल जाती है। ये काफ़ी अच्छी चीज़ लगी मेरे को। और ड्राइवर साइड वाली आपको वन टच डाउन और साथ ही साथ वन टच अप के साथ में मिलती है, एंटी पिंच वाली। तो ये फीचर्स आपको जो है बेस वेरिएंट्स में दिया जाता है। और ड्राइवर सीट ना वो हाइट एडजस्टमेंट के साथ में नहीं मिलेगी आपको। ड्राइवर सीट्स आपको सिर्फ जो है रिक्लाइन पोजीशन और जो है यहाँ पे स्लाइडिंग आपको यहाँ पर जो है करने का ऑप्शन दिया जाएगा। एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिए जा रहे हैं फ्रंट में, ये काफ़ी सही लगा। बाकी यहाँ पर जो है दो कंट्रोल्स मिलेंगे, आइडल स्टार्ट स्टॉप का और जो है हेडलाइट की बीम एडजस्ट करने का। नीचे कोई भी आपको लैंप नहीं मिलती, पडल लैंप ये आपको नहीं मिलने वाला। डैशबोर्ड का लेयर आप देखें ना, यहाँ पे आपको जो है डार्क जो है यहाँ पे मैट ब्लैक कलर में, यहाँ यहाँ पे आपको ग्रे थोड़ा ग्लॉसी में मिलेगा, ये यहाँ पे थोड़ा डार्क जो है यहाँ पे आपको जो है नेवी ब्लू देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आपको पूरा कार्बन फाइबर टेक्सचर मिलेगा। पूरा डैशबोर्ड का अगर आप व्यू देखते हैं तो कुछ ऐसा जो है इसका पूरा व्यू रहने वाला है। अगर आप देखें तो ऐसा पूरा व्यू रहेगा। बाकी स्टीयरिंग के एडजस्टमेंट की बात करें तो स्टीयरिंग का एडजस्टमेंट आपको सिर्फ जो है टिल्ट टाइप देखने को मिलने वाला है, टेलीस्कोपिक टाइप नहीं मिलेगा। फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग रहता है, स्टीयरिंग पे कोई भी रैप नहीं मिलने वाला। और यहाँ पे ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स नहीं मिलेंगी आपको, ना स्टीयरिंग पे कोई कंट्रोल्स मिलेंगे। बेस वेरिएंट रहता है। बीच में एम I D आपको एज अ नेगेटिव डिस्प्ले के साथ में मिलेंगी, जिसमें आपको ये आपको फ्यूल लेवल आपको ये सारा कुछ बताता है, ट्रिप पे ट्रिप भी ये सारा कुछ इसमें बताएगा। और इसका स्पीडो और जो है आपको जो है यहाँ पे आर पी एम मीटर ये एनालॉग दिया गया है। डैशबोर्ड यहाँ पे थ्री टोन लेयर में मिल दिया गया जो कि काफ़ी अच्छा लगेगा। बाकी ये जो है यहाँ पे कुछ भी नहीं मिलता, ये आपको आफ्टर मार्केट जो है इंस्टॉल करवाना पड़ेगा। अगर आपको जो ज़्यादा ही ज़रूरत लगती है इंफोटेनमेंट की तो ये आप जो है करवा सकते हैं। ना इसमें स्पीकर्स मिलेंगे, हैजार्ड लाइट का ये सिस्टम दिया गया। बाकी नीचे जैसे ही आप आएंगे तो ऑटोमेटिक ए सी मिल जाता है। ये बहुत सही चीज़ लगी मेरे को कि बेस वेरिएंट से ही आपको ऑटोमेटिक ए सी मिल रहा है इसमें।
और यहाँ पे एक बारह वोल्ट का सॉकेट, कप होल्डर्स यहाँ पे दिए गए हैं। यहाँ पे कार्बन जो है फाइबर टेक्सचर की फिनिश दी गई है। फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन। अगर आपकी चाहत यहाँ पे बेस वेरिएंट में ऑटोमेटिक लेने की है ना, वो पूरी नहीं हो पाएगी, उसके लिए आपको डेल्टा से स्टार्ट करना पड़ेगा, क्योंकि बेस वेरिएंट में बलेनो के जो है ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन नहीं आता है। जैसे ही आप पीछे की ओर आएंगे, ये हैंड ब्रेक, ये आपको जो है यहाँ पे कोई भी आर्मरेस्ट नहीं दिया गया है। ऊपर जैसे ही आप देखेंगे तो आपको day night I R V M मिलेगा, ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ लगी मेरे को। और सनवाइज़र पे आपको वैनिटी मिरर दोनों में यहाँ पे नहीं दिया गया है, ना यहाँ पे आपको कोई लाइटिंग मिलेगी। और ऐसा कुछ रहता है। ग्लव बॉक्स का साइज एक बेसिक सा आपको यहाँ पे मिलेगा। इसके सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको डुअल एयरबैग्स मिलेंगे, A B S, E B D, आपको brake assist, ISOFIX child seat mount और जो है pretension with four centimetre seat belt. तो ये बेसिक से जो आते हैं ना सेफ्टी फीचर्स, वो इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ देखने को मिलते हैं। अब ज़रा पीछे की ओर चलते हैं। पीछे आपको यहाँ पर लैंप मिलेगी और यहाँ पर सीट बेल्ट आपको सिंपल सी यहाँ पर दी गई हैं। अब ज़रा पीछे की ओर चलते हैं। पीछे जो है आपको क्या क्या फीचर्स दिए गए हैं, फिर चलेंगे इसके जो है बलेनो के इस टॉप एंड वेरिएंट की ओर कि इसमें आपको क्या क्या फीचर्स जो है ज़्यादा मिल रहे हैं कंपेयर टू बेस वेरिएंट के, जिसमें कि आपको हमें प्राइस भी ज़्यादा पे करनी पड़ रही है। ये भी आपको यहाँ पे पूरा सॉफ्ट टच मिलेगा, बॉटल होल्डर यहाँ पे प्रॉपर दिए गए हैं, पावर विंडो के कंट्रोल यहाँ पे दिएंगे साइड बाय साइड इंटीग्रेटेड। यहाँ पे पीछे जो है आपको सीटों के में आपको हेडरेस्ट मिलेगा, तो यहाँ पे एडजस्ट करने का कोई भी ऑप्शन नहीं है। सीटें फैब्रिक में ही देती हैं यहाँ पे अगर आप देखें। बाकी यहाँ जैसी आते हैं तो रियर ए सी वेंट नहीं रहने वाला बेस वेरिएंट में। एक बारह वोल्ट का जो है आपको चार्जिंग सॉकेट भले ही मिल जाएगा और स्पेसिंग नीचे भी दी गई है, ऊपर भी दी गई है। तो ऐसा कुछ पूरा रियर प्रोफाइल रहती है। ऊपर आपको जो है हैंडल आपको फ्लेक्सिबल टाइप मिलेंगे तीनों साइड में। तो बेस वेरिएंट में अगर आपने देखा आपको पता लग गया होगा चारों पावर विंडो मिल रही हैं और साथ ही साथ ऑटोमेटिक ए सी मिल रहा है। बारह वोल्ट का आपको आपको एक चार्जिंग सॉकेट आगे और एक पीछे दिया गया है और साथ ही साथ आपको जो है सेंटर आपको जो है रिमोट लॉकिंग दो यहाँ पर आपको दे दी जा रही है। तो ऐसा कुछ दिया गया है इसके बेस वेरिएंट में। अब जैसे ही आप जो है टॉप एंड वेरिएंट की जरा जो है एंटर करेंगे, जो कि थोड़ा ढाई से तीन लाख रुपए इसका जो है महंगा है कंपेयर टू जो है अगर बेस की करेंगे तो यहाँ पे आपको क्या क्या मिलेगा सबसे पहले चेक करते हैं। तो ये आप जो है डोर हैंडल्स, आप जो है यहाँ पे डोर पैनल्स देखेंगे ना, ये आपको पूरा लेदरेट फिनिश में दिए गए हैं। ये चीज़ आपको ग्लॉसी में मिलनी जो कि उसमें पूरे मैट में मिल रही थी, और ये आपको जो है यहाँ पे आपको क्रोम का वर्क भी प्रॉपर मिलने वाला है। बॉटल होल्डर तो उसमें मिल रही थी, लेकिन इसमें आपको चार स्पीकर, दो ट्विटर आपको सेटअप मिलेगा पूरा का पूरा। और साथ ही साथ जो है O R V M electrically foldable और एडजस्टर आपको यहाँ पे करने हैं। और ग्लास मैंने जैसे बताया आपको यूवी टिंटेड आपको यहाँ पर मिल रहे हैं, तो टिंटेड उसमें नहीं रहते हैं बेस वेरिएंट में। और ड्राइवर सीट इसमें आ जाती है हाइट एडजस्टमेंट के साथ में, जो कि अपने अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। बहुत बड़ा मतलब सोचते हैं लोग कि हाइट एडजस्ट करने वाली सीट ज़रूर हो, लेकिन वो उसमें नहीं मिल रही है, इसमें मिल जा रही है आपको। और साथ ही साथ एडजस्टेबल हेडरेस्ट तो आपको यहाँ पे दिए ही जा रहे हैं। और यहाँ पे बहुत सारे कंट्रोल्स देख रहे होंगे आप, वो हैं सबसे पहले यहाँ पे हेडलैम्प की बीम यहाँ से आप एडजस्ट करेंगे और साथ ही साथ आपको जो है यहाँ पे आइडल स्टार्ट स्टॉप का मिल जाता है। व्यू पे आप जाएंगे तो आपको थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा जो मिल रहा है ना, उसका व्यू आपको बीच वाली स्क्रीन में मिल जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको जो है E S P electronic stability program इस टॉप एंड वेरिएंट में मिलता है आपको, जो कि आपको बलेनो के जो है बेस में नहीं मिलेगा। और एच यू डी जो कि हेडसअप डिस्प्ले आती है आगे, वहाँ जो इसके कंट्रोल यहाँ पे मिलेंगे। तो ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पे इसके कंट्रोल्स मिलेंगे। बाकी यहाँ पे थोड़ी ग्लॉसी फिनिश दी गई है जो कि उसमें मैट में दी जा रही थी, तो थोड़ा डैशबोर्ड यहाँ से थोड़ा प्रीमियम सा लगने लगेगा। और इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन वो जो है यहाँ पर एड ऑन हो जाता है टॉप एंड वेरिएंट में, तो ऐसा कुछ रहेगा। बाकी स्टीयरिंग कुछ ऐसा रहने वाला है इसका। एक बार जरूर इस जो है यहाँ पर इस तरीके से दिखाऊं तो यहाँ पे स्टीयरिंग पे ये आप रैप देख रहे होंगे ना लगा हुआ, वैसे तो इसमें लेदर रैप पहले से ही आता है, लेकिन थोड़ा शायद ग्रिपिंग के लिए यहाँ पे इसमें जो है रैप किया हो, तो आपको इस तरीके से आपको स्टीयरिंग मिलता है। फ्लैट बॉटम आपको यहाँ पे मिलेगा, टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दो एडजस्टमेंट आपको इसमें मिल जाते हैं। उसमें सिर्फ
Fuel level is low. Please fill the tank immediately.
Voice command भी इसमें आ जाता है, अभी बात करेंगे। उसमें सिर्फ टिल्ट टाइप का एडजस्टमेंट है, इसमें जो है आपको टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों एडजस्टमेंट मिलेंगे। स्टीयरिंग पे कंट्रोल्स प्रॉपर दिए गए हैं लेफ्ट और राइट में। यहाँ पे क्रूज कंट्रोल, यहाँ पे आपको जो है इसकी नाइन इंच की जो है कंट्रोल्स मिल जाएंगे स्क्रीन के, और ये आपको जो है फ़ोन पिक ड्रॉप करने के सारे टेलीमेटिक के कंट्रोल्स मिलेंगे। और ऐसा कुछ स्टीयरिंग रहता है। बाकी ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स मिलती हैं, तो यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक आपको पूरे स्टॉक्स मिलेंगे जो है यहाँ पे हेडलैम्प के, यहाँ पे वाइपर के दिए गए हैं। और जैसे ही मीटर कंसोल देखते हैं ना, यहाँ पे आपको एम I D ये कलरफुल देखने को मिल रही है, तो प्रॉपर यहाँ से जो है आपको कलरफुल एम I D मिलती है। यहाँ से आप जो है यहाँ पे चेंज कर सकते हैं जो भी आपको जो करना चाहें यहाँ पर। उसमें निगेटिव डिस्प्ले में मिल रही थी। यहाँ पर जो है इसका आर पी एम मीटर देखें, इसी के अंदर आपको टेम्परेचर का मीटर आपको मिलेगा, और यहाँ आपको फ्यूल का मीटर देखने को मिलता है एनालॉग में, और यहाँ पे आपको स्पीडोमीटर भी एनालॉग प्रॉपर देखने को मिल रहा है। तो ऐसा कुछ रहता है मीटर कंसोल दोनों में एज अ सेमी डिजिटल आप कह सकते हैं। अब जैसे ही सेंटर में आते हैं, जैसे ही ऊपर आप देखेंगे आपको जो है auto dimming I R V M दिया गया है, जिसमें कि उसमें आपको मैनुअल वाला दिया गया था, इसमें ऑटोमेटिक है। और यहाँ पे लैंप दी गई है जो कि आप देख रहे हैं। यहाँ पे आपको जो है वैनिटी मिरर दोनों साइड मिलेंगे आपको सनवाइजर पे लाइटिंग के साथ में, यहाँ पर भी आपको दिया गया है जो कि आप ये देख रहे हैं। और साथ ही साथ जैसे ही आप नीचे आएंगे तो ये ये रहती है इनकी जो है नाइन इंच की जो है डिस्प्ले पूरी, जो कि आती है यहाँ पे एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले के साथ में वायरलेसली इसमें आप कनेक्ट कर पाएंगे। साथ ही साथ आपको जो है इसमें Suzuki app connected features thirty plus जो है आप जो है इसमें कनेक्ट कर सकते हैं अपने फ़ोन से, और जो है आप कई सारे जो है आप जो है कह सकते हैं ऑपरेट कर पाएंगे फ़ोन से ही। और साथ ही साथ जो है इसमें आपको थ्री सिक्सटी व्यू भी मिलेगा। यहाँ से आप जैसे ही आप जो है यहाँ पे थ्री सिक्सटी डिग्री व्यू पे जो है जो है क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको प्रॉपर जो है गाड़ी का पूरा थ्री सिक्सटी डिग्री व्यू आपको यहाँ पर मिल जाता है, क्योंकि इसमें थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा आ रहा है। जैसे ही पीछे का गियर एंगेज करेंगे तो पीछे का भी व्यू आपको प्रॉपर यहाँ पे साइड में दिखा देता है, और थ्री सिक्सटी डिग्री का भी व्यू आपको इसमें प्रॉपर आपको मिलेगा। इसमें आपको चार स्पीकर और दो ट्वीटर सेटअप मिलता है, वो भी आर्कमेस के साउंड सराउंड सिस्टम के साथ में, जिसमें कि आपको काफ़ी अच्छी जो है म्यूजिक की क्वालिटी आपको साउंड आपको इसमें सुनने को मिलेगी। और डैशबोर्ड का लेयर तो आपको ये आपको थ्री टोन लेयर में ही मिल रहा है। यहाँ पे ये यहाँ पे थोड़ी ग्लॉसी फिनिश आ जाती है जो कि प्रीमियम सा लुक बनाती है। इसमें भी ऑटोमेटिक ए सी है जो कि आप देख रहे हैं, तो उसमें भी था, इसमें भी मिल रहा है। बाकी यू एस बी बारह वोल्ट का यहाँ पे सॉकेट, और यहाँ पे आपको चाबी मैंने दिखाई कुछ ऐसी मिल रही थी चाबी, और यहाँ पे थोड़ी ग्लॉसी फिनिश आ जाती है। बाकी फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन इसमें रहेगा, और ए जी एस इसका ऑटोमेटिक में आता है, ऑटोमेटिक डेल्टा वेरिएंट से स्टार्ट हो जाएगा। बाकी यहाँ पे स्लाइडिंग वाला छोटा सा नन्ना सा आपको जो है यहाँ पे आर्मरेस्ट दिया गया है यहाँ पे विद अंडर अंडर स्टोरेज के साथ में। और साथ ही साथ नीचे जो है आपको पडल लैंप भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे इस तरीके से जो है इसका जो है ये टॉप एंड वेरिएंट रहता है जो कि आप ये देख रहे हैं। और साथ ही साथ इसकी हेडसअप डिस्प्ले आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, जो कि यहाँ से आप जो है प्रेस करके जो है इसे स्टार्ट कर सकते हैं। तो ऐसी जो है चीज़ें ये सारे कुछ टॉप एंड वेरिएंट में रहने वाली हैं। तो अब आपको पता लग गया होगा। पेडल लैंप भी आपको जो है यहाँ पे नीचे देखने को मिल रही है, लाइटिंग जो है आप ये देख रहे हैं ना, तो पेडल लैंप भी नीचे देखने को इसमें मिल जाती है। अब बात आती है सेफ्टी फीचर्स की, तो इसमें आपको safety features A B S C B D मिलता है, लेकिन इसमें चार एयरबैग ज़्यादा एड ऑन हो जाते हैं। टोटल आपको सिक्स एयरबैग्स मिलेंगे आपको। और साथ ही साथ E S P E S P भी आपको इसमें मिल रहा है, इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम और ब्रेक असिस्ट भी रहेगा, और आइसोपिक चाइल्ड सीट माउंट आपको जो है pretensioner with force limiter seat belt मिलेंगी। तो यहाँ आप आते हैं स्विच हो गए टॉप एंड वेरिएंट जो है बेस वेरिएंट ना लेके टॉप एंड वेरिएंट में, तो आपको सेफ्टी भी थोड़ी ज़्यादा मिल जाती है, एयरबैग्स ज़्यादा यहाँ पर आपको मिलेंगे। तो ऐसा कुछ इसका जो है टॉप एंड वेरिएंट रहता है। तो फीचर लोडेड तो आप कह सकते हैं इसे बेस वेरिएंट से, तो मतलब प्राइस भी वैसे ही पे करनी पड़ रही है आपको। अब जरा रियर सेक्शन की ओर चलें तो रियर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको वही सारी ग्लॉसी फिनिश, सारी लेदरेट फिनिश आपको मिलेगी, पावर विंडो के कंट्रोल्स मिलेंगे। यहाँ पे आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाता है प्रॉपर इस तरीके से, बीच में आर्मरेस्ट इसके टॉप एंड वेरिएंट में भी नहीं दिया गया है। बाकी जैसे ही आप पीछे आएंगे तो पीछे आपको रियर एसी वेंट भी मिलेगा। टॉप एंड वेरिएंट में तो रहता रहता है, जेटा में भी रहेगा ये। और दो आपको यहाँ पे चार्जिंग आपको यू एस बी टाइप और टाइप सी आपको दो चार्जिंग पोर्ट आपको प्रॉपर मिल जाएंगे। यहाँ से आप अपने फ़ोन भी आसानी से चार्ज कर सकते हैं। बाकी ऐसा कुछ रहेगा पूरा फ्रंट का आप डैशबोर्ड का व्यू आप देख सकते हैं, कुछ ऐसा रहने वाला है। ऐसा कुछ ऊपर का जो है आपको लाइटिंग सेटअप ऐसे ये सारा कुछ देखने को मिल रहा है। तो अब शायद थोड़ा बहुत अगर वीडियो लंबी हो गई हो, लेकिन आपके जो है आपको एक तरीके से पूरा ओवरव्यू क्लियर हो चुका होगा कि यहाँ पर जो बलेनो का टॉप एंड वेरिएंट है वो एक फीचर लोडेड वेरिएंट कह सकते हैं कंपेयर टू इसके जो है बेस वेरिएंट से। और बेस वेरिएंट मेरे हिसाब से जो है उन लोगों के लिए सबसे खास है जिनका जो है बजट थोड़ा टाइट रहता है और उन्हें एक जो है हैचबैक चाहिए अच्छे जो है कह सकते हैं जो है रिफाइंड इंजन के साथ में, जिसमें कि थोड़ा बहुत आपको माइलेज भी अच्छा मिल जाए। उनके लिए तो ये बेस वेरिएंट बना हुआ है जो कि एक्स शोरूम जो कि छः लाख उनचास हज़ार रुपये की जो है इसकी रहती है। और साथ ही साथ जो है इसकी जो है टॉप एंड वेरिएंट की जो है आपको नौ लाख इक्कीस हज़ार रुपये की आपको प्राइस मिलती है एक्स शोरूम में। तो टॉप एंड वेरिएंट के लोग और जो है वही लोग जा सकते हैं जिन्हें थोड़ा ज़्यादा फीचर्स चाहिए यहाँ पे। और एक बार जो है इंजन सेक्शन की भी बात कर लेते हैं। वैसे तो इंजन जो है दोनों में सेम टू सेम इंजन है, वन पॉइंट टू लीटर का जो है डुअल जेट फोर सिलेंडर वाला पेट्रोल इंजन। और यहाँ पे माइलेज भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है इसमें। वैसे तो बाईस का क्लेम करते हैं, बाकी ऑन हाईवे आप जो है एक स्टेबल फुट से चलाते हैं तो आप अट्ठारह बीस आसानी से जो है ऑन हाईवे ले सकते हैं। ये रहता है इसका पूरा इंजन में, जो कि अट्ठासी बी एच पी की पावर ये प्रोड्यूस करता है इंजन, वो भी एक सौ तेरह, एक सौ तेरह न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ में। काफ़ी साइलेंट इंजन है, मतलब इंजन स्टार्ट भी हो जाए ना आपको बहुत ही जो है साइलेंट आवाज़ अंदर केबिन में सुनने को मिलती है। तो ये था दोस्तों इसका पूरा इंजन में। अब आपको थोड़ा बहुत ओवरव्यू पता लग गया हो बलेनो जो है सबसे बेस वेरिएंट और सबसे टॉप वेरिएंट कितनी प्राइस का डिफरेंस है, और फीचर्स जो है एक्सटीरियर में इंटीरियर में मैंने थोड़ा डिटेल में बताया आपको क्या क्या जो है आपको डिफरेंस मिल रहा है। तो मेरे हिसाब से जिनका अच्छा खासा बजट है हैचबैक लेने के लिए वो तो इसकी ओर जा सकते हैं, जिनका थोड़ा बहुत टाइट बजट है तो वो भी जो है इससे काम चला सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको ऑटोमेटिक ए सी मिल रहा है और साथ ही साथ आपको पीछे जो है यहाँ पर आपको डिफॉगर भी मिल जा रहा है, ये सारी चीज़ें मिल रही हैं। बाकी आपको सेंटर रिमोट लॉकिंग मिल जा रही है। तो ये सारे फीचर्स बेस वेरिएंट में रहते हैं और टॉप एंड वेरिएंट के फीचर्स तो आपने देख ही लिए। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो, थोड़ी भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो, थोड़ा भी पता लगा हो बलेनो के टॉप वेरिएंट और जो है बेस वेरिएंट के बारे में, तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दें। कोई भी थोड़ा बहुत Suggestion हो जो कि हमारी जो है वीडियो को और इम्प्रूव कर सके वो भी ज़रूर बताएं। मिलते हैं एक और ऐसी नई वीडियो के साथ में।